हेलो फ्रेंड्स आज की डेट है नोवेंबर 1st 2023 आज से आगर आपको प्रिलिम देना होगा यूपसी शी एसी का स्विल से रिसेश का तो आपके पास 185 डेज बशते तेके फॉस्ट न्यूस इंप्रॉटन न्यूस एपल साइबर सिकुरिटी एपल ने इंफर्म किया है कि कुछ अपोजिशन लेडर्स को और कुछ लोगों को एपल की तरफ से एक मैसेज आया है कि आपका फोन हैक या फिर वाच किया जा रहा है स्टेट पॉंसर्ड एजनसी के द्वारा ठीक है कोई तो भी आपके पूरे मैसेज आ रहे है किसको मैसेज बेज रहे है किसे बात कर आपका camera on हो जा रहा है आपको पिना पता चले तो यह सारी चैसे हो रही है इससे पहले भी पेगैसे रिगार्डिंग इश्व आया था उसको भी देखेंगे आपन और लिकना पहले देखेंगे आज की निश के आए ठीक है over a dozen opposition's leader and the journalist received email alert from US-based tech giant Apple on Monday night थthonर्क है बापीसल मेला है इससे आपका की एको इच्व चैसे को आपका प। audio आपिसलों के आपको मेलाय है informing them that their digital device were being targeted by a state-sponsored attackers police स्बphony आपके कमठेther trabajि Совीयो को 2022 on Tuesday the Union Government said it would launch an investigation into the alerts Union Government ने बोलाए कि हम इसको पर investigation बिताएंगे Apple believes that you are being targeted by state sponsored attackers who are trying to remotely compromise the iPhones associated with your Apple ID थे अलेट ने बोलाए अलेट के अंदरे मेसेज है that state sponsored attackers वो आपकी security को compromise करें remotely वहां बेटे बेटे बिना हाथ लगाया कि फोन के these attackers are likely getting lightly targeting your individually because of who you are or what you do ये तो आपको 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 आपकोआँएगे इसको आपको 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 आपकोत Tanakh करें if your device is compromised by the state sponsored attacker they may be able to remotely access your sensitive data communications and even the camera and microphone तो इन्हों ने बोला आगर आपका फोन कॉंप्रमेज डाटा होता है इसके अंदर तो वह जो यूज कर रहा है जो है कर रहा है बंदा वह आपका से मीकूरफोन को सब्साइब करी।ating ने में पाथ मैं तो को पोड़ें Μें यां एक यह फ आपको से जए कामेरा में नहीं पता चले forgiving को सह्यलू करें को बने क्रो that एलिदेब एक जाइस कर सकता है थो सो कि आण डर मैं तो 12 आग एक फाया दिखंगे किया ऎसी increase in दिया एपल सेड देर वाज़ चांस आफ दिस अलर्ट बीग ऑफ फाल्स आलाम एपल कंपनी फिर से यह बात बुली कि यह फाल्स आलाम भी हो सकता है चांसे इसका बट्ट वियाल सो आज रिसिप्रेंट्स तू टेक दो वार्निंग शिरिशली लेकिन जिन को रिसिपन जो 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 ज कि देमन इसका बोला है यह देखिए इन्टेक इनलाइस करके यह बेजे गए इमेल वेजे गए और एंटी कंट्री लोगों को बेजेगा इन डिजे गई इन्डिया की इन इयुजरी जो नहीं है फेजे गए त्सवीमे इंडिया पंगलादेश के लिए इंडिया पंगलादेश के लिए अकुरा अगरताला रेल लिंक तो बी इनागरेटेड वर्चुली बाई पीम मोदी और पीम शेक असीना तुड़ेग दोनों ये वर्चुली इनागरेट करेंगे अंकुरा अगरताला रेल रेल्वे को इनने हिस्टोरिक मूँ बांगलादेश और नौर्थ इस इंडिया विल रेल्वे कनेक्टिवेटी त्रीपुरा नौर्थ ठीक है तो बांगलादेश त्रीपुरा से डारेक्टा तक ट्रेंज आई वह बांगलादेश को सर्पास करके वहां से वह जाएगी तो यह पहली बार हिस्ट्री में हो रहा है आफ्टर नेरली गैप उप सेवन आप बांगलादेश कांटरपार्ट शेक हासी यह दोनो मिल्कीष को इनागरेट करें इनुने बोला इस रेल्लिंक विल बी सीन अस फिर्स स्ट्रीपुरा तो कलकत्ता तुर्थ बांगलादेश यह वाद रखिए बांगलादेशी लाइन चलेए की सिधी ठीक है अग्या अग्या रूट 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 वाया गौहाटी अग्या जल पाइगुरी इस बाते तरी पूरा सदन असम मिजूरं पर कलकत्ता इस फिलेल्प बूस्ट बूस्ट इंड्या बंगलादेश त्रेड विस्केबूस्ट ओगा अगलेश प्रेंग तो सामाने चाइगा इसके साथ अग्रिकल्चर प्रोड़क्ट्स टी शुगर कंस्ट्रक्शन आइटम्स आयरन स्टील कस्टम आइटम्स कंजूमर आइटम्स बिसाइड्स पीपल टुपीपल टाइस भी इससे बढ़ेंगे ठीक है दांकुरा अगरताला क्रोस बॉडर रेल लिंक प्रोजेक्ट स्पोर्टड बाय ग्रांट एड ओफ 392.52 करोड एक्टेर एक्टेर ने दो एड रखकी है कि इंडिया ने ग्रांड दीए उनको वह पैसे वांग्लादेश को कितने रुपे की 392 कौरोड रुपे की और उसके अंदर एक प्रजेक्ट बना है यह इंपोर्टन पुएंट है कि इसको पुरा एंडिया ने पैसा दिया अंकुरा जंक्षन लोकेड इन बांगलादेश ब्रह्मन बरिया इस्टिक इस पार्ट प्रिट्ट गावन दिविजिन और रिच इस्ट्री ऑफ कमर्शियल और कुल्चलर टाइज इन नौर्थ इस इंड रिजिन सिन दर कलुनियर इरा तप्सीन की टाइज अच्छे प्रोजेक्ट रिवार्ड इन 2010 उन प्रायमिंटर मनमौन सिंग जा दू अगरिमेंट तु रिबिल्ड आपनेगाटीवान की तू सरह से लिएविण से घाशिनाज विजित तू नौ दिली ूमार्द मनमौन सिंग आप इस्ट्रॉजिय्क्त को बात कियिति लेकिन ये कम्प्र से अगरतला तक करेंगी ठीक है अगरतला तीक पुरा के अंदर है अरांकुरा तो यह सीधी जाएगी कि नौर्थ इस डिरीजीन को कलकता से इतनी सारी सीदी याद रखें आप कुछ भी निसके अंदर important यहाँ पर छोटी सीने उजे social worker from Buster wins Rohini Nair price तो यहाँ पर important बनता है Rohini Nair price क्या है ठीक है देखते हैं इसके थोड़ी information Rohini Nair price for outstanding contribution to Ruler development यह पूरे price का ना में यह रूलर development के लिए दिया जाता है इस आवर्ड एन्योली हर साल जाता है by the Nair foundation for social economic purpose in the memory of Rohini Nair इनके याद में इसको दिया जाता है Rohini Nair की she was a renowned economist who worked in the planning commission of India and become IS officer and passed in October 2021 ठीक है planning commission में में काम किया यह याद रखिया the price consists of a cash of 10 lakh rupees cash milte 10 lakh rupees citation and a trophy to an individual of 40 years or under the 40 aar के अंदर ही ठीक है तो आपके ओमर 40 साल के जाता होगे तो आपको नहीं मिल सकता ही यह trophy इसनी बाद याज रखिया Shetri Cham Sangtham a 40 year old who run an NGO that works with the farmers in eastern Nagaland on the first Rohini Nair prize for outstanding contribution to ruler development यह first prize विजेता है इस प्राइस के ठीक है इतना ही इन का ना में याद रखिये और इस इसके रिगार्डिंग information भी याद रखिये उसके बाद आप है भी अमोधि प्रेज ट्रीबू तु पतेल लांचे दडेवलोपेंट प्रजेक्टें तेच्छ अफ इनुटी स्टेच्ट अफ यह शेच्ट करने गई थे चैच्ट अपर हैं के वाडिया में यह गुजरात के अंदर है ठीक है देखते है न्यूज में कहा है प्रामेट अनलिंद्र मुदी पेड फ्लावर ट्रिबू टू जावारला नहीं पेड फ्लावर ट्रिबू टू सर्दार वल्लभाई पतेल अड़ श्टैट्यू अफ उनिटी इन अर्मादा गुजरात ऑन बर्थ अनुवर्सरी ऑफ इंडिया फर्स्ट होम मिनिस्टर विची सेलिब्रेट एड उसको कसी सेलिब्रेट केया जाता है नैश्नल उनिटी दे की स ठीक है तो 31 ऑगस्ट को 31 ऑक्टोबर को इनकी बर्थ अनुवर्सरी थी उसी को आपन जन्न जिवस को आपन नैश्नल उनिटी दे करते हैं ठीक है एंड इनका स्टैच्यू कहां पे नर्मदा दिस्टिक के अंदर है ठीक है गुजरात के अंदर है इस वर्ल्स तॉले एनुवली विजिट करने आते हैं मतलब 30 लाख लोग इसको एनुवली विजिट करने को आते हैं ठीक है तो यह इतना इंपोर्टन्ट इसके अंदर यहां पर एडिटोरियल एक इंपोर्टन्ट है जो ग्लोबल क्लामेट चेंज हो रहा है उसके लिए जो फाइनसिंग का प्रॉड्लेम आ रहा है जो डिवलोप कंट्री को बोला गया थे कि आप पैसे दो डिवलोपिंग कंट्री को टांजिशन करने के लिए कन्वेंशनल फ्य करने के लिए और दिखेंगे इसके अंदर क्या-क्या है अभी जो कॉन्फरेंस और पार्टिस की मिटिंग होगी 28 ठीक है वह दूबई में होगी नॉवेंबर डिसेंबर के अंदर तो उसके कंडेक्स में यह बोला गया है कि 1.1 अगर टेंपरेशर बढ़ता है तो उसके वजह से क्लाइमेट चेंज हाजार्डस हो सकता है फ्लैश प्लड़्स हा सकती है पूरा इंपक्ट हो सकता है इन इवर्मेंट के उपर ठीक है इसके वजह से आपने को जल्द से हुआ एक तो डिय ही फुर्रों के परोरा करल डैमेट को खराब कर दिया अभी डिवलोपिंगंगेंट्री जो अभी इंडिया के जैसे चाइना के जैसे यह डिवलोपिंग्कांट्री जब आपी कुछ इन्डस्री को दिख रहा है सnt तो फिर डिपिटियोपिंगिंगर तो बूले वो भी ने ढेंगे तो बूले पैसी υीद्वेस प्रत तो यह सारी चीज़ों पर बहुत चल रही है कि कि इस्टी शोट वंध willh P dogs अधर इसलिग वज़े से यह बोल आला गया किला बिद्विनी तरफ के दम टिकन देसाने हम धिकार तो बात हुः 100 बिलियन डॉलर्स का फंड दिया जाएगा एन्योली कि को हर साल में 100 बिलियन डॉलर्स दिये जाएंगे डेवलोपिंग कंट्रीज को यह पहले बोला गया था तो इस किसी एक इस वेसे से बोला गया था कि कॉमन देखो यह सब की जिमेदारी लिए बट डिफेरेशिल डिस्पोंशलेटीज एन्ट इस पेक्ट्व कामने सब के लिए उपर यह न चेंज अचाना में यह वी यह आधा आप है तो उसके वजय से क्वानमट इसके इस इस पॉर में रिस्पांशलेटी एन्ड डिस्पेक्ट्व गबिलिटी आती है नब की क् सबसे वो काम करेगा यह उन्होंने बोलाए जो पैरिस एग्रिमेंट हो था पैरिस एग्रिमेंट ऑन क्लाइमेट चेंज के अंदर आर्टिकल लाइन के अंदर यह मैंडेटरी किया गया था कि डिवलोप कंट्री को कि बाया अब्रेट रिपोर्ट्स दीजाए ठीक है इसको कि मैंडेटर किया था डिवलोप कंट्री को यह बात याद रखे जैसे कि युएसे को मैंडेटर किया था कि आपडेट रिपोर्ट आप दे दे जिजी कि आप फाइनांचल रिसोसेस कैसे आप डोनेट करोगे पैसे इसके रिगारिंग आप क्या स्राटेजी यह आप आमको बत आप यह बाता है कि चलो ठीके हम हंडेट बिलियोंज पर यह देंगे बाट 2020 से ठीके अभी प्लट जाएंगे जहांचे सुनना 2020 में पहले बोला कॉपनेहेगन क्लाइमेट चेंज कॉनफरेंस में 2009 के 2022 2020 में हम हंडेट बिलियोंड डॉलर्स पर यह देंगे ठीके और डेवलोप कंट्रिस के लिए फिर पैरिस अग्रिमेंट हो 2015 में तभी उन्होंने कलेक्टिवली अगरी कि हम पैसे 2025 तक कलेक्टिवली मुग करेंगा अभी पास्साल इन्होंने बढ़ा दिया 2009 में बोली कि 2020 तक देंगे फिर उसके बाद उन्होंने बिले 2015 में जब पैरि तो अभी 2020 आचुका है 2020 होगा 2025 आने को है 2024 तक इनको बोला गया क्या पैसे 100 बिलेंड डॉलर्स आप फंड अलाउट कोरो डेवलोप कंट्रिस के लिए ठीक है 26 जो युनाटेड नेशन्स क्लाइमेट चेंज कॉन्फरेंस हुए थी ग्लास्को के अंदर तो वहाँ पर डेवलोप कंट्रिस ने यह बोला था कि की जो 100 बिलियन वह तो नहीं हो पाया हमसे अभी 79.6 बिलियन अभी हम मोबिलेट कर सकते हैं यह उन्होंने वहाँ पर माना छो तो जो इसमें जो डिफ्रेंशल के बबिलिटीस की बात कि थी उसमें ख़ले डिवलोप कंट्री में कािशाल पे उनके काप्छा यह सब से तो हर कंट्री आपना नेश्टनली डिटर्माइन नैश्टनली डिटर्माइन गॉन्ट्रूबूचन करेंगे यहां पर देकिन उन्होंने बात की थी और यह हर पास साल में यह करते हैं रिन्यू मतलब उसको रिवाइव करते हैं उस कमिट्मेंट को और फिर से जितना कम्रीट हो उसके सबसे उसको आगे डिटर्माइट प्लाइन बनाए जाता है उसका ठीक है और जो ग्लोबल साथ और ग्लोबल नॉर्थ को पहले कंस्रेस मुझे जिए ग्लोबल साथ वो कंट्रीज होती है जो अंडर ड्वलप्ड है जिनका ड्वलप्मेंट नहीं हुआ है और ग्लोबल नॉर्थ को इलेट कंट्रीज बोला जाता है उनके पास पैसा है ड्लोप्ड है इंट्रस्टियलाइज़ रहे हैं ठीक है हे इंडिया के हिसाब से जो रिपोर्ट आई थी जो बायानियोल अब्रेट रिपोर्ट ठीक है फॉर इंडिया इस थर्ड बायानियोल रिपोर्ट सेज इंडिया को क्या मेलेगा फाइनचल असिस्टन्स डिरावड फ्रम देशनल डिटर्माइंड कॉन्ट्रिपुशन पर कर लिए अडशन के लगेगा फिरेवक दैने टोचत्रिपुशन के लिए 206 बिल्यन डलर और मिंटिकेशन के लिए कितना लगेगा को है इस त्री इंडियूंग डॉल्र रिस्पेक्टिवली लगेगी ठिकें कि देखो एडाक्षान और मिटिकेशन दो कंसेप्ट है एडाप्षान का मतलब क्या होता है क्लाइमेट चेंज हो रहा है ठीक है लेकिन क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके वज़ेसे आपको उसको एडाप्ट करना पड़ेगा कुछ तो ने टेकनोलोजी बनागी उसको बोले क्लाइमेट चेंज हो गया है होगा फ्यूचर के टेंश मोड़ी बात कर सकते है तो उसके लिए जो फंद लगेगा उसको बुलेंगे मिटिकेशन फंद ठीक है अग्याइशन प्राइशन फंद रिक अग्याइशन फंद रिकार्वर क्लामी चेंज इसके अंदर बहुत जादा फैंचल एड नहीं दी जाती जो डेलोपिं कंट्रीजे उनको टांजिट करने के लिए अग्याइशन फंद पैसे नहीं दीए जाती इन उने बोलाए और इंडिया ने 2000 मतलब जो कॉंफरेंस ऑपड़े 27 हुआ था उसके अंदर उने बोला था कि इंडिया के अंदर ये इंपोर्टन डाटा है अब नोट भी जार सकते हुआ इंडिया थेद्धिने हम इंडिया इजिए आइज अ कट्रीशन आता हैं आज 3.6 million people in 159 districts in India entrance in the fossil fuel economy through direct or indirect jobs related to the coal mining and power sector 3.6 million मतलब 36 लोग इंडिया के अंदर coal and power mining के सक्टर के अंदर job ले रहे हैं तो हम direct transition नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो job loss पे भी affect करेगा हमारी ये इंडिया ने बोलाए ठीक है अभी यहां पर जो hundred billion dollars की बात की गई थे अभी हम hundred billion dollars देंगे तो इसके अंदर ना कौन कितना contribution देगा ये नहीं है मतलब ये country इतना contribution देगी इतने रुपे देगी ये country इतने रुपे देगी उसके बाद ये इतना fund बनेगा तो इसका demarkation नहीं किया गया है और इसके वज़े से confusion होता है तो यही बोला गया है कि mandatory mechanism होना चाहिए जिसको यूज करके आप fund allocate कर सको global environment facility जो है वो United Nations climate UNFCC के अंदर आ थी ठीक है उसकी funding agency वो grand और funds देती है low concessional rate पे interest rate पे और वो हर चार साल के बाद उसका fund कतम हो जाता है उसको replenish करना पड़ता है ठीक है आईसे ही एक green climate fund बनाया गया जिसके अंदर 100 billion dollars आपन developed country डालेंगे उसको setup किया गया था इंपोर्टन्ट इसक्राइब क्लाइमेट फंड बनाया गया था बाद डेलोप countries to mobilize the finance ठीक है और 100 billion dollars वो उसके अंदर देंगे लेकिन आभी तक उसके अंदर इतना पैसा नहीं आया है यही इनका बोलना है और इन्हों में यहां पर लास्ट में एक बात बुलिए कि देसे की जब 2009 10 में जब फाइनाशल क्रिस आया थे तो जी ट्वेंटी की इलाइट कंट्रीज के इसमें इन्होंने बोला कि इलाइट ग्लोबल नॉर्थ अभी मैंने ग्लोबल नॉर्थ ग्लोबल आपको बताया तो ग्लोबल इतना इस आर्टिकल में ठीक है बाकी कुछ भी नहीं आपी यहां पर एक आर्टिकल है इन दे पेगासेस बैटल दफाइट फॉर्विलेंस रिफॉर्म ठीक है फोड़ा पेगासेस के बारे में समझेंगे ऑक्टोबर 30 2019 में पेगासेस से रिगेटेड इशु बाहर आया था इंडिया पेगासेस सिंस ऑक्टोबर 30 2019 में वाटसप ने बोला था की पेगासेस आपकी फोन में और इन लोगों को टार्गेट करें पेगासेस के नोओ इंफेक्ट दिवाश विड़ाश विड़ाइट इन एक्शन आप्टिकल इसको में समझा तो क्या है पेगासेस का से व कि इसराइल ने डिवलप किया हुआ एक स्पाइवेयर है पहली चीज तो और इसको कोई इंडिविजियल ने खरी सकता यह सिफ गोर्मेंट्स को बेचती है जो जो स्टेट्स के गोर्मेंट्स उनको बेचा जाता है यह इतनी चीज क्लियर हो गए अभी इसको यूज कैसे ग लेगा और वो अपने हाँ से वह आया हुआ मैसे डिलेट कर देगा तो उसने अपने फिंगर मतलब जो फिंगर प्रिंट से उसको भी मिटा दिया ना आपको यह ने समझ में आयाएगा जब सबर उटो कि आप फोन दो होए तो यह आलसो नो डैट कि आपको मैसेज आया था क इससे ने चेड़छाड कि कुछ भी ने समझ में आएगा और पेगासेस क्या करता है माईक्रोफोन का एक्सस देता है चैमेर का एक्सस देता है यदि आपका फोन पर के पास रखागा तो वह वहां पर बाट के सुन सकते आप क्या बात कर रहे हो ठीकिले कि यह आपको ने प आपनी गोर्मेंट की रिपोर्ट नहीं है यह New York Times की रिपोर्ट अगॉस्ट 5, 2021 विक्टिम अप्रोच दो सुप्रीम कोट जिनकी जिनकी उपर इंडिया था उनको लग राता उनको लग राता तो सुप्रीम कोट गे वेर इंडिया देमोंस्ट्रेटेट तो फॉरेंसी काइनस यह इस नगे फॉरेंस चेज़ आद रखो उसके बाद दूक्टिम ने एक्स्टेंशन मिले लिए अंदर जागे अबी तब कुछ कमिटी का रिपोर्ट नहीं है ठीक है यह इतना ही चीज़े याद रखो उसके बाद ओर ओर अफर्वलेंस लाओ इसनेसरी तो प्रिवेंट दर इंडिस्क्रिमिने द मोनिटरीं ओपीपल इंते इस बाइड बाइस यह इस बाइड शोट ने के लिए तो सर्विलेंस को रोकने के लिए काम करना चाहिए तो इंडिया के अंदर दो एक्स है इन फ्ट Technology Act 2000 and Indian Telegraph Act 1885 विच एमपावर दो गोर्मेंट तू शर्वील कॉंसेंट्रेट सविलेंस पावर इन हैंड्स ओफ एक्जिगेटीव पावर एकसाइस करेगा इसके उपर सर्विलेंस करने के लिए कोई इंडिपेंगेट एजन्ची जुडिस्टीया पार्लामेंट ने नहीं बनाए यह नोने बोराया आपे प्रपोर डाटा प्रोटेक्शन डज नॉट एड्रेस इस गंसर्स अभी जो डाटा प्रोटेक्शन भी लाया है इंपर्टन पॉर्ट कि इसको याद रखे इसके अंदर भी यह जो पाइंगे इसके उपर कोई उन्होंने कडा कानून नहीं बनाया है और जॉइंट पारलेमेंटर केमिटें इसका रिकमेंडेशन गया था कि आप इसके उपर कुछ तो भी इसको एड्ड करें इसके आंदर तो यही उस निजमे था उसके बाद चाइना इस विलकम तो वी बिकम पार्ट आफ वक्रणाइस तो इंडिया के न्हीं आंदर जो पावर और ईन्यवल एनरजी कि मिनिस्टर एं मिनिस्टर फ़र पावर अंदर इन्यों उन्होंने बोला है की इंट्रेंनल सोलार राइस जिसको इंडिया और फ्रांस ने फुट हुट न अंदर एस्टेब्रेश किया था कि आप पार्ट बन सकते हो चाइना को लाइक इंटरन सोलर अलाइंस ठीक इतनी इस न्यूज में था बाकी कुछ भी नहीं उसके बाद 50 किल्ड इन इसराइल एर स्ट्राइक और रिफ्यूजी कैम्प इन गाजा तो 50 लोग मर चुके इसराइल यह स्ट्राइक के वह जैसे जो रिफ्यूजी कैम्प लगाया गाजा के अंदर उसके वह जैसे ठीक है येमेन हाउतीस क्लेम ड्रोन आटक ओन इसरेल विजो तिंच बात इच्छो येमन ये कंट्री है हाउतीस वहां के रिबल से मतलों वहां के एक टेरिस्ट और इसको इरा स्पांसर इरान क्लोस्टू इन्टो दे ओन गोइंग इसरेल हमास वार गाजा स्ट्रीप और फर्दर रिलीज दरीक्स ऑफ रिजिनल कॉंफलिक एरप्शन तो जो हमास इसरेल वार चल रहा है उसके वह जैसे उन्होंने इसरेल के उपर हमास को सपोट दिखाने के लिए उन अजर बच्छो की वज्ये से दोनमर फपीनिंग रिपूद इस विजिव चुनियों की इतने बच्चे मर्च्चो के इस राई जिस सिग्निफिकंटली एर दे राता है दुकत कानी दुकत गतना ए इसको वी शुट गंडेम इस तिंग इस तिंग इसरेल नहीं नहीं करना चा इप ओशन मिशन की रिगाड़ी तो डीप ओशन मिशन को क्या अंदर बोला गया था कि जरनी की जाएगी 600 मिटर मतलब 6 किलो मिटर अंदर दो अंदर दो अंदर दो ऑशन सब्सक्राइब अंदर इसके 6 पिलर इंपर्ट अंदर इसके में समय सकता है तो इसलिए इसको रेट लीजिए डिप्सी माइनिंग मैंड शब्मर्सीब तो कैरी दीप पर अप्टो देप्ट आप 6,000 6,000 मिटर्स इंद ओशन सब्सक्राइब विल बीकुप विद शुट फॉर सेंटिफिक सेंसर टूल्स इंटिगरेटर सिस्टम फॉर माइनिंग पॉली मेटलिक नोडूल्स फॉर्द सेंट्रल ओशन इंडियन ओशन ठीक है पॉली मेटलिक नोडूल्स आगे आएगा उसको देखिए अपने यह तो सब्सक्राइब जाओ प्ल्सचाइब चस्टम पर ख्यान इंडल्स नियुट इन इंडियन दौल्स इंड एपनेड़ टि करेंगे इवेसे तक्नलोच इन हैं इंडिंडियन इन दिप्लशन इंडियन इंडिक कारिणी mineralization through the Indian Ocean mid-oceanic ridges harnessing the energy and fresh water from the ocean who say energy or fresh water ocean candor who's cooper study carrying a harness can use go establishing an advanced orientation for ocean biology importantly as a hub for the nurturing talent and driving a new opportunity in the oceans and the blue technology the new bio technology is regarding a company take a pillar and deep ocean mission important thing is corporate never here the new to new India 2030 document outline the blue economy as the six core objective of India's growth to do six core objective in the growth candle to my blue economy blue economy material ocean related economy in 2023 21 to 30 it has been designated United Nations to the 1031 30 to the decade of decade of ocean science book declare this is important data that United Nations declare a decade so 21 2030 2021 2030 ocean declared declared क्या गया थीक है United Nations International Sea BD Authority इसका आ गया आएगा ये अगनेशन की आथरेटी जो सीबेड को और अरगनाईज्ड करती है और पावर्स देती है बाकी इगंट किसके किया आप इसके उर्सक्राइब इसके बाइस पर सार्श गर सकते हैं including poly-metallic nodules and poly-metallic sulphides. International United Nations International Seabed Authority has allocated 75,000 square kilometer in the Central Indian Ocean and additional 10,000 square kilometer at 26 degrees south to India for this. अपने को 75,000 और 10,000 square kilometer का एरिया इन्टरेशन स्वाला सीबेड आर्लाइंस ने तो ये बाते बहुत प्री में डायरेक्ट कोशन आ सकता है बहुत फैक्शुल है इसको व्याद रखिया अभी समझे पॉलियमेटलीक नॉडल्स क्या होते है वीच कंटेन देश्च मेंतल्स कोपर मैंगनेज निकेल आयरन कोबाल्ट एन फॉंड एक प्रोज़वेटली 5000 मित इप इंपोर्टन रच लिजे इसको पॉलियमेटलीक नॉडल्स में क्या क्या होता है कुण कुण से एक सब्सक्ट हाए कॉमेटलीक नॉडल्स कर दोसे कॉइद्यू मेंगने टोसे में सब्सक्राइब डिकेल इसको सवेंगनेए सब्सक्राइं एरं भर्लच मेंकूढ ingeड अबर्लच को गातने मित्र पॉति ह Ginsy red इंडियन ओशन देर्फोर आवर इंट्रेस्ट स्पैंड डेप्त ऑफ 3500 मिटर्स तो इतना ही अरिया आपनी इंपर्टन हो जाता है इनकी डिस्कुरिय के लिए ठीक है इसके अंदर इतना ही इंपर्टन था इसके अंदर इन्होंने बोलाई कि जैसे स्पेस में गागान बेज मेज़े रहे हो तो और आपको पसंद आया हो तो आप टेलिग्राम पे आपको आपको अपडेटेट पीडियाप मिलेगा इसका थेंक्यू